ओहो, मम्मी जी के एकदम एक्टिंग का कीड़ा। ओ यू बग्गा का बोल रहा है, क्रेडिट दो, हमारी जिज्जी का प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हैं, नाम भी नहीं ले रहे हैं। ओहो, छोटकन्नी के भी मुंह में जीभ है। अच्छा, वो तो बहुत लंबी वाली, हम तो भूल गए थे। तो बग्गा के विवादित वाले ये जो स्टेटमेंट आए हैं और मम्मी जी का सुपर डुपर नेचुरल वाला एक्टिंग है या दिखावे वाला या फिर टोंटबाजी वाला, और कुछ ऐसे सवाल ना जिनके जवाब बेहद ज़रूरी हैं। ये इतना ज़्यादा सुपर डुपर एक्साइटेड काहे हैं या फिर एकदम से एकदम ही फूट काहे रहे ज्वालामुखी की तरह। चलिए आज ये ज्वालामुखी हम भी तो सुने क्यों फूट रही है।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
कल ना बग्गे का जो वीडियो शुरू हुआ है ना दर्शकों, बहुत ही अलग तरीके से, मतलब इससे पहले कभी भी हमने ऐसी ओपनिंग नहीं देखी थी बग्गे के वीडियो की। क्या स्टार्टिंग थी, लाजवाब। हम्म, बग्गे के वीडियो की स्टार्टिंग होती है किस चीज़ से? अरे भाई साहब, बग्गे के वीडियो में ना सर्वप्रथम दिखाया जाता है बग्गे के खर्राटों को, कैसे वो खर्राटे लेता है सोते वक्त। उसके बाद होती है ना एकदम से बतासे वाले भैया की एंट्री, वहाँ पे गोलगप्पे खाए जाते हैं और फिर भाई नाच गाना एंटरटेनमेंट होता है। ये सब तो नॉर्मल चीज़ है, जैसे लोग खाते पीते रहते, इस प्रकार की बातें बातें करते रहते हैं, इनका चला करता है ये सीन वाला। हम्म, कभी यहाँ बाहर खाना, कभी अंदर खाना, ऊपर नीचे में कभी मन मुटाव तो कभी ऊपर नीचे वाले अलग अलग हो जाना, कभी अच्छा बॉन्ड तो कभी बॉन्ड में दरार आ जाना, ये सब नॉर्मल है। लेकिन कल जो कुछ ऐसी चीज़ें बोली गई हैं, ओए होए होए, मतलब भाई कल से जो विवाद वाली घड़ी है वो एकदम पास आ चुकी है। अब इन्होंने समझ लिया है कि विवाद ही एक ऐसा चीज़ है जिसके माध्यम से ना हम लोग व्यूज़ बढ़ा सकते हैं, तो इन्होंने फिर से वार किया है अपने कागजी जिज्जा जी पे। जी हाँ, बग्गा का वीडियो है तो ऑफ कोर्स इसमें कागजी जिज्जा के ऊपर ही वार बताया जाएगा और इस वार में शामिल हुई हैं हमारी कागजी जिज्जी, मतलब अपने पति को ही शिकार बनाया है। किस प्रकार से, कैसे, जैसा कि आप सबको पता है कि कल ये सब गए थे नैना देवी दर्शन करने और ये बग्गी के मन में थी बहुत दिनों से बात, मम्मी जी भी जाना चाहती थे व्यक्त करने जज्बात, तो फिर सबने सोचा कि क्यों ना दर्शन के लिए चल दिया जाए। लेकिन दर्शन तो जो करने गए, इस प्रकार की बातें बुराइयां करते हुए, टोंट मारते हुए, ऐसे दर्शन करने से क्या फ़ायदा। <laughs> लेकिन कुनबावासी तो ऐसे ही हैं, अब इनको बदला नहीं जा सकता। लेकिन जो इनके दिमागों में भरा है गलतफहमी का कीड़ा, मतलब उसको ना हम कभी निकाल ही नहीं सकते।
आप में से कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि इन्होंने तो बस ठान रखा है कि ना हम तो ऐसे हैं भैया, अब चाहे जो भी कर लो। तो हे एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। ये बग्गा का जो वीडियो है, लव स्टोरी के जगह उसने ना विवादित स्टोरी लेकर आना उचित समझा, क्योंकि भाई लव स्टोरी में तो इतने ज़्यादा इतने ज़्यादा झोल थे और इनकी पोलम पट्टी सब्सक्राइबर्स ने बहुत अच्छे से खोल दी कि तूने यहाँ झूठ बोला, तूने वहाँ। बाकी रहा कहा भाई, हमने भी अपने कुछ पॉइंट और कुछ व्यूज़ रख दिए जो हमारे विचार हैं, है ना, रिएक्शन के नाम पे। तो चलिए जी, अभी जो शुरू करते हैं, ये जो बग्गा का और मम्मी का ये जो पूरी गाड़ी में बैठ के जो सबका कन्वर्सेशन था, उसमें ना कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसी बातें जो जानबूझ के टारगेट की जा रही थी, हैं, तो वो टारगेट करने के पीछे की क्या कहानी है उसको थोड़ा सा ना व्यक्त कर देते हैं और क्यों किया गया है इसके बारे में भी थोड़ा सा। असल में शुरुआत किस प्रकार से होती पहले उस पे आते हैं। साचे दरबार की जय, माँ के प्यार की जय। और नेक्स्ट ट्रिप के बारे में वार्तालाप थी कि नेक्स्ट टाइम यहाँ चलेंगे तो वहाँ पर एक सराय है और उस सराय को ना हम बुक कर लेंगे, फिर एक रात रुककर शाम को यहाँ से निकल जाएंगे, रात भर रुकेंगे, सुबह सुबह दर्शन करके फिर हम वापसी कर लेंगे। तो ये सारी वार्तालाप हो रही थी, एक भूमिका दी गई प्रॉपर, जानबूझ के वो सारी बातें, है ना। फिर जिज्जी ने भी कुछ चीज़ें बोली कि परेतिन ने एक चीज़ रखा, उसके कहने का तात्पर्य बहुत कुछ सिद्ध करता है कि आज बहुत दिन बाद बग्गा डेढ़ दो घंटे के लिए मम्मी को मिला है, तो आज मम्मी अपनी जितने दिल में जितनी भी भड़ास है, जितना भी कुछ है बातें, वो सारी व्यक्त कर देंगे, सारे जज्बात आज निकल के आ जाएंगे सामने। तो परेतिन तुम्हारे कहने का ये तात्पर्य है कि बग्गा मम्मी को टाइम नहीं देता, क्योंकि इन दिनों तो कहीं घूमने घामने जा नहीं रहा, सारे के सारे कुनबावासी घर में ही हैं, बारिश हो रही है, ठीक है, खाता पीता है, कई बार गाड़ी उठा के लोग आस पास चले जाते हैं ताकि वीडियो में थोड़ा डिफरेंट कंटेंट हो जावे, हम्म। लेकिन परेतिन का इतना बोलना बहुत सवालिया निशान छोड़ रहा है, जो बोला कि भाई आज बग्गा मिला है डेढ़ दो घंटे को मम्मी को, तो मम्मी ना आज अपने मन की जो अंदर बहुत सारी बातें हैं, कुछ ऑफ कैमरा निकलेंगी, ऑन कैमरा वो बातें निकलती हैं जो आप सबको बोलनी होती, जो आप तक पहुंचानी होती हैं, या फिर थर्ड या फोर्थ पार्टी जो भी है, एक्स वाई जेड है ना, जिनको टॉन्ट मारने होते हैं, तो उनके लिए बातें होती हैं। लगातार बार बार अब ये कुनबावासी खींचना शुरू कर चुके हैं कागजी रिश्तों को। परेतिन ने भी ना किसी ने डाइवोर्स नहीं किया है और किसी ने फाइल नहीं किया, मुझे कोई समन नहीं मिला है, मुझे कुछ ये नहीं हुआ है, इन सारी चीज़ों को खोल करके ये पूरे तरीके से उसने ये साबित कर दिया कि भाई हाँ, अभी इनके माइंड में जो चल रहा है वो है कि कागजी वाले बंदे को घसीटो और उससे व्यूज़ खींचो, उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाओ। तो पहले शुरू किया बीबी ने, अब कागजी साला भी आ चुका है इस लाइमलाइट में कूदने को लेकर, क्योंकि भाई नया नया जो बग्गे का कंटेंट था अब शायद लोग उससे भी ना बोर हो चुके हैं, क्योंकि कुछ ऐसा होता नहीं है। और बग्गी का जो रियल व्यक्तित्व था अब वो अंदर जा रहा है। वजह जो है जो भी हो, चाहे Bagga बग्गी की आपस में बातचीत हुई हो, भी उसको लेकर ये जो बीच में अब जैसे कुछ गाइडलाइंस है वो जारी कर दी जाती है कि तुम्हें क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, तो वो चीज़ जनता समझ रही। अब जनता को बनावटी चीज़ें पसंद नहीं आ रही, इसलिए भाई व्यूज बग्गे के भी धड़ाम से गिरे। तो सोचा क्यों ना भाई आज उसी बंदे को घसीटा जाए। हम्म, किस प्रकार से घटी घसीटा जाए इसको पहले भाई लोगों ने डिसाइड कर लिया। मम्मी ने अपना एक पॉइंट रखा था कि भाई मैंने तो इसके ऊपर सारी जिम्मेदारी दे रखी है कि तू ही संभाल, तू ही हैंडल कर, क्योंकि ये बंदा ऐसा है कभी भी इसने एक फिजूल खर्ची नहीं करी है। परेतिन भी बोली कि भाई देखिए हम और जो है जिज्जी भले कर दें, लेकिन ये एक एक चीज़ का हिसाब रखता है। इवन अगर इसको हम कोई काम करने के लिए अपने पैसे देते हैं तो उसका भी ना पूरा प्रॉपर ख्याल रखता है, एक एक रुपये का हिसाब हम लोगों को देता है। हम लोगों ने बहुत फिजूल खर्ची करी। बग्गे ने अपने इंजीनियरिंग डेज जो कि उसने डिप्लोमा किया है या फिर जो भी किया है, डिग्री करा है, उसका कहना है कि उस दौरान उसने दो जीन्स और कुछ कपड़ों में ही वो पूरा साल निकाल दिया। और साल किया या जितने भी साल किया, या कुछ लोग तो कह रहे हैं सिक्स मंथ का डिप्लोमा किया। अब असली सच्चाई क्या है क्वालिफिकेशन की, यही लोग जान सकते हैं। फ़िलहाल ये सारी बातें करने के पीछे उद्देश्य था भाई बड़कन्नी जिज्जी के जो चीज़ें हैं उनको सामने रखने का। तो बड़कन्नी जिज्जी का शुरुआत जो करता Bagga ही करता है कि वो तो ठीक है, मैं आप जो कहते हो करता हूँ, लेकिन आपने कोई ऐसी बहन देखी है जो अपने भाई को डेली पैसा दे? अच्छा, अब वो चीज़ तो देखिए उनको घुसी नहीं, हालांकि वो पहले से प्लान था कि अभी ये बोलना है, तो वो सारी चीज़ें प्लान के अंतर्गत ही कैमरे में चल रही थी, लेकिन अब उसमें थोड़ी सी एक्टिंग करनी थी। क्या अच्छा अच्छा अच्छा। फिर बग्गे ने बोला कि हमारी जो बड़ी जिज्जी हैं झूठ की दीवानी, उन्होंने हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है जिससे डेली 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 डॉलर बनते हैं। इतने में भाई पीछे से इंडिपेंडेंट जिज्जी बोली कि हाँ, इतना तो मम्मी ने भी हम लोगों के लिए नहीं किया जितना झूठ की दीवानी ने किया। उसके बाद जो बात आती है, उसके बाद जो लफ्ज़ होते हैं बग्गे के, कि झूठ के दीवानी के प्लेटफॉर्म को हम लोग यूज़ कर रहे हैं और उन्होंने हमें नेम फेम दिलाया है, उन्होंने हमें पहचान दिलाई है, तो उसको ना और भी काफ़ी काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं, लेकिन क्रेडिट भी नहीं देते हैं। हम यूज़ कर रहे हैं, परेतिन यूज़ करें और काफ़ी लोग काफ़ी लोग, तो काफ़ी लोग में आपको पता है कौन कौन से आते हैं। जी हाँ, आते हैं वो लोग जिनका नाम इन्होंने रखा है कागजी रिश्ते, मतलब भाई ankush agnihotri और उनकी बहन लगातार बार बार उनको टारगेट कर रहे हैं। रही बात अगर आप अगर रिएक्शन और लाइव वालों को बोलो तो भाई साहब रिएक्शन लाइव वाले ना हर यूट्यूबर पे जिनका जिनके ऊपर उनका मन करता है वो बनाते हैं रिएक्शन, और जिनका मन होता है देखने का वो आते हैं। तो इसमें ना झूठ की दीवानी का हम इतना भी योगदान नहीं समझते हैं। और अब अगर बात कर लेते हैं ankush agnihotri की, तो पहले भी मैंने बोला है कि भाई चलो मान लेते हैं तुम बहुत ज़्यादा बेताब हो, हम्म, तो जिस वजह से तुमको लगता है कि उनको ये प्लेटफॉर्म मिला, लेकिन अगर हम उनको पसंद नहीं करते हैं तो हम उनको देखने नहीं जाएंगे। अब जिसने नाम दिया, शोहरत दी है ना, एक प्लेटफॉर्म दिया, अब पहचान दी है ना, उसके व्यूज़ के इतने लाले कैसे पड़ गए? मतलब भाई साहब बहुत बुरा हाल है। दस हज़ार होने में भी इतना टाइम लग जाता है, चौबीस घंटे से ज़्यादा। का हो गया, उनकी पहचान खुद की नहीं बची का है? वाह जी वाह। मतलब भाई <laughs> यूट्यूब का किसी का पर्सनल प्रॉपर्टी है? नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं। इस पे कोई भी क्रिएटर आके अपना मनपसंद कंटेंट सर्व कर सकता है। जनता ऑडियंस देखिए एक दो बार किसी के कहने पे या जानने पे आ सकती है, है ना, किसी के वीडियो में किसी को देखा है तो आ सकती है, लेकिन अगर उसको तुम्हारा कंटेंट पसंद नहीं आया ना तो भाई वही हाल होगा जो झूठ की दीवानी का है। हुँ? लगभग छः लाख के आसपास उनके सब्सक्राइबर्स हैं, और अगर आप व्यूज़ देख लो तो भाई <laughs> दस हज़ार के भी लाले पड़ रहे हैं। तो बग्गे हो सके तो अपनी बहन का थोड़ा हेल्प कर दे, कहा कि बहुत ज़्यादा हालात जज्बात ख्यालात गिरे हुए हैं, कैसे व्यूज़ गिराए दिए। जनता जनार्दन है ना, चाहे तो किसी को खोपड़िया बिठा ले और किसी को धड़ाम से गिरा दे, है ना। तो ये कहना बंद करो, पहचान दिलाई, प्लेटफॉर्म दिलाया। भाई उस टाइम के तमाम लोग ना देखना तक नहीं पसंद करते, और जिसका खुद की कोई पहचान नहीं बची, खुद कोई व्यक्तित्व नहीं बचा, हम्म क्यों? क्योंकि हरकतें हरकतें ऐसी थी, जनता जनार्दन ने सिरे से नकार दिया कि भाई तुम नहीं बदलने वाले, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, नया कहानी, नया षड्यंत्र, जनता ने नहीं पसंद कर दिया। हम्म कैसे तुमको tata bye bye good bye कर दिया, वो चीज़ समझ में आ रही तुम्हें? तो Bagga ये कहना बंद कर कि बहुत सारे यूज़ कर रहे हैं, लेकिन वो बोलता नहीं है, उसको बोलना चाहिए कि हाँ ठीक है प्लेटफॉर्म मिला तब जाके हम मेहनत कर रहे हैं, वो सफल हो रही है, हैं भाई ऐसा नहीं होता है। प्लेटफॉर्म पे कोई भी आ सकता है, ऐसे तो कोई ना कोई क्रिएटर किसी ना किसी के वीडियो में आता है, किसी ना किसी माध्यम से एक दूसरे को जानते हैं, तो उसके क्रेडिट किसी और को नहीं जाता, उसके कंटेंट को ही जाता है। क्रिएटर के जान पहचान और एक बार दिखाने के कारण लोग एक दिन जाएंगे, दो दिन जाएंगे, तीसरे दिन अगर उनको पसंद नहीं आए तो बिल्कुल भी नहीं जाएंगे।
और सेम तुम्हारे साथ भी है, सेम झूठ की दीवानी के साथ भी है कि चलो ठीक है, उन्होंने ऐसे वैसे वीडियो बनाए बनाए, है ना, कुछ चीज़ का दिखा के प्रचार प्रसार करती थी ना। अब आप लोग जानते हो थंबनेल में का दिखाती थी, किस प्रकार से वो लाइमलाइट में, हालांकि सब लोग कह रहे हैं मटर पनीर मटर आलू ये सब्जी बनाए के, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ और चीज़ें दिखाती थी ये, कमेंट सेक्शन ऑफ कर देती थी, प्रचार प्रसार करती थी कि ये इस ब्रांड का है वो उस ब्रांड का है, इस प्रकार से ऑडियंस उनको मिली थी। खैर सच्चाई जो भी है, हम्म, तो वो तो तुम भी जानते हो, तुम भी याद करे होगे, लेकिन इस बात को तुम इतना जो तूल दे रहे हो <laughs> जो चाह रहे हो वो मिलेगा नहीं भाया, हैं। कोई किसी को ना कुछ नहीं दे सकता। सब अगर किसी को कोई ऑडियंस देख रही, चाहे दस देख रहे हैं, चाहे पचास, चाहे सौ लोग देख रहे हैं, चाहे हज़ार लोग या उससे भी ज़्यादा लोग, अगर क्रिएटर उसको पसंद करता है तब। चलो मान लेते हैं हम लोग बड़ी जिज्जी और छुटकन्नी जिज्जी का, बग्गे का, ankush agnihotri का reactionvideo बनाते हैं, पर अगर हमारा रिएक्शन इन लोगों की वजह से नहीं कोई देखने आता है, हमारा रिएक्शन हमारे स्टाइल को पसंद करने की वजह से आता है, हमारा कंटेंट उनको अगर अच्छा लगता है तो आते हैं, अदरवाइज़ रिएक्शन तो बहुत सारे लोग बनाते हैं, है ना। तो भाई इसमें ना क्रेडिट लेना बंद कर, और यूट्यूब किसी के पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं, मैं फिर से कहना चाहूँगी। लेकिन अगर कुछ लोगों को गलतफहमी का शिकार ही बने रहना पूरा जीवन, तो बने रहो भाई साहब, इसमें किसी का कुछ नहीं जाता है ना। आप ना हमेशा वो भार ही ढोते रहना कि हमको हमारी बहन ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया जहाँ हमें रोज़ पैसे मिलते हैं, हैं? बहन का सिर्फ नाम लेते रहे, तुझे पैसे मिले तो जानू, हैं? रोज़ तो नया कंटेंट लाता है, जिसकी वजह से अगर क्रेडिट देना ही है तो बग्गे थोड़ा अपनी बीवी को दे दे, जिसकी वजह से तुझे लोग देख रहे हैं। अदरवाइज तेरे भी दस हज़ार होने में लाले पड़ रहे थे, वो दिन भूल गए हैं। अभी क्रेडिट जिसको देना चाहिए, चाहे वो झूठ की दीवानी हो, चाहे तुम हो, चाहे ये हमारी इंडिपेंडेंट रानी हो, हुँ? सबके वीडियो में फ्रेशनेस कब से आई? जब से बग्गी, उसकी शादी और उसके जो रस्मों रिवाज वो शुरू हुए, तब से कुछ ऑडियंस इंटरेस्ट भी लेने लगी, खासकर तुम्हारे में, हुँ? तो ये सब बोल बच्चन बोलना बंद करो, तुम्हारे टॉन्ट से ना कुछ होने वाला नहीं है। जो तुम चाह रहे हो ना वो तुम्हें मिलने वाला नहीं है। चाह रहे हो कि कंट्रोवर्सी हो, तुम्हारा कागज जो जज पे रिएक्ट करे, फिर तुम लोग उसके नाम ले लेके ले लेके व्यूज़ कमाओ। उसके बाद रहा कुहा mummy ji का जो आया था, हैं, ऐसी माँ देखी जो एक कौड़ी भी बचा के अपने बच्चे से रखे, ऐसी माँ ऐसा पैसा किस काम का, घर में प्यार मोहब्बत होना चाहिए, पैसे ही बचा के रख लो, पैसे छुपा के रख लो, ढेर सारा पैसा कमा लो, कोई मतलब नहीं। Mummy ji कितने जोश के साथ मार एग्जाम्पल दिए जा रही थे, ऐसा लग रहा था एकदम यहाँ खोपड़िया तक, मतलब पूरा मुहिया तक भरी पड़ी हैं, हैं कि भाई ये कोनो चीज़ इतना ज़्यादा बुरी लग गई कि आज तो सुनाए के ही रखेंगे। बग्गी <laughs> सुन रही थी बेचारी, वो कुछ नहीं बोल रही थी, वो सिर्फ सुन रही थी।
इतने में भाई झूठ की दीवानी के इंडिपेंडेंट बहनियाँ बोलती है। और हाँ गाइस, आपने ऐसा कोई बेटा भी नहीं देखा होगा जो लॉकडाउन में अपनी माँ को नौकरी कराने ले जाए डेली डेली। वाह बग्गे वाह, वाह जिज्जी वाह। मम्मी जी के अंदर तो जोश इतना भरा था कि आज अगर कैमरा लगा देती तो सारी की सारी भड़ास निकाल ही देती। इतना ज़्यादा ओवर एक्टिंग हो रही थी कि मम्मी का और हिसाब किताब का कोई ध्यान नहीं रखता। बस मम्मी एकदम जलबलाए गई कि हैं ध्यान नहीं रखता, ध्यान नहीं रखता, आज से हिसाब रखा जाएगा, पूरा ध्यान रखा जाएगा, मैं ये कर दूंगी। अब समझ में आया कि जो एक्टिंग के स्किल्स हैं ये कहाँ से मिले हैं पूरा कुनबावासियों को, चाहे वो झूठ की दीवानी हो, चाहे इंडिपेंडेंट रानी हो या फिर Bagga, सब में जो कूट कूट के एक्टिंग का कीड़ा है वो ना मम्मी जी से आया। मतलब मम्मी जी कैमरा ऑन कर लो, चाहे इमोशनल सीन ले लो, चाहे एकदम रॉपचिक वाला ले लो, चाहे बल्ले बल्ले सावा डांस ले लो, चाहे तो एकदम विकराल रूप ले लो, चाहे तो एकदम कंट्रोवर्शियल ले लो, चाहे तो इनसे कुछ भी कहला लो, मतलब एकदम परिपूर्ण है। इनको कोई भी रोल मिलेगा तो एकदम एक्सट्रीम लेवल उसमें घुस के भाई परफॉर्मेंस देंगी। वैसे मम्मी जी ऐसा लग रहा था कि भाई इनके एक्टिंग का कोई कीड़ा काट खा हुआ, कैसे घुस गई थी। लेकिन कुल मिला के मम्मी वहाँ पे सिर्फ टॉन्ट कर रही थी और किसको कर रही थी किसी को बताने की ज़रूरत नहीं। आप लोग बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा ना समझदार हो। कमेंट सेक्शन में भाई उस तरीके के तो कमेंट भाई उन्होंने पूरा का पूरा हेल्ड फॉर रिव्यू लगा रखा है सारे के सारे, लेकिन कुछ एक आध कमेंट ऐसे रहने देते हैं ताकि लोग सवाल ना उठावें। लोग पूछ रहे थे इतना एक्सप्लेनेशन किस लिए दिया जा रहा है और किसको सुनाया जा रहा है। तो भाई आप लोग इतने भोले तो हो नहीं, आप सबको पता है कि किसको टारगेट किया जा रहा है, किसके ऊपर ये सारी चीज़ें चलाई जा रही, किधर कहाँ कौन तीर चलाया जा रहा है, किनसे उम्मीद की जा रही है कि वो रोज़ बड़ी जिज्जी की फ़ोटो लगा के आरती उतारें कि हे बड़कन्नी, हे झुटकन्नी जी जी, तुमरे वजह से डॉलर पाते, तुमरी वजह से घूमे जाते, तुमरी वजह से राशन भराते। ankush agnihotri एक बड़कन्नी चालीसा रोज अगर अपना वीडियो शुरू करें, पहले शुरू करें तो शायद इनके सबके मुंह बंद हो जाएं। हम्म? लेकिन जब तक अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तब तक ऐसे ना भाई ये आग बबूला होते रहेंगे, इनके ऐसे बोल बच्चन चलते रहेंगे। कुल मिला के पूरे वीडियो में ना इन लोगों ने बहुत ही ज़्यादा टारगेट किया है, बहुत ही ज़्यादा खींचा खाचा है। उसके अलावा दर्शन करने गए हैं, बीच में बग्गी ने भाई दिखाया कि दीदी डर रही हैं, देखिए उनकी सुपर डुपर एक्टिंग कैसे डर रही हैं। और फिर प्रसाद वसाद चढ़ाया गया है, वहाँ पे कुछ लोग मिल गए थे तो वो भी वीडियो देखते हैं इनके, और उन लोगों ने भाई थोड़ा सा आशीर्वाद वगैरह दिया और थोड़े से इन लोगों ने पैसे भी दिए। उसके बाद इधर से शॉपिंग वॉपिंग, खाने पीने की सामान की, फल, सेब, संतरा, केले, यही सब खरीदे जा रहे थे। और उसके बाद घर में आके बग्गी ने खाना बनाया है ना, बाकी खाया पिया गया और रिव्यू लिया गया। लेकिन उससे पहले जो चीज़ें की गई हैं आज वो निहायती एक उद्देश्य के साथ करी गई हैं और वो उद्देश्य आप सबको पता है क्या है। हुँ? तो अपने उद्देश्य में ये लोग पूरे तरीके से कामयाब रहे, लेकिन ना अब जब तक उधर की तरफ से इनको कोई जवाब नहीं मिलेगा तब तक तुम्हारे ऐसे कंट्रोवर्शियल होने का कोई मतलब नहीं। चलिए जी, अभी के लिए इतना ही। आप जाने से पहले चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। वीडियो पसंद आई तो जाने से पहले एक लाइक करके जाइएगा।